Arogya Jagruti.
Doctor Savji sir, आपने ऑर्थोपेडिक में काफ़ी अच्छा काम किया है, लोगों का अच्छा परिचित है। अभी covid center चालू किया है, इसमें एडवांस में क्या है सर अपने पास जो लोगों को और काफ़ी सेंटर पॉइंट में है, तो सबकी सुविधा के लिए अच्छी है, तो इसके बारे में थोड़ी जानकारी दीजिएगा।
ये हमारा बहुत सालों से, ऑलमोस्ट थर्टी इयर्स से सावजी ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल था। अभी रिसेंटली हमने ये चेंज करके सावजी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल किया है, जहाँ पे बाकी सब ब्रांचेस महात्मा ज्योतिबा फुले योजना, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, ई एस आई सी, ये सब चालू किया है। उसमें ऐसा ध्यान में आया कि हर रोज़ कोई ना कोई पेशेंट के रिलेटिव्स का फ़ोन आ रहा है कि ऑक्सीजन का बेड नहीं है, ऑक्सीजन का शॉर्टेज है, वेंटिलेटर का शॉर्टेज है, आईसीयू के बेड्स नहीं है, पेशेंट की कंडीशन बहुत ख़राब है। बहुत बार न्यूज़ चैनल पे से पता चलता है कि कोई पेशेंट कॉरपोरेशन के सामने जाके बैठा, ऑक्सीजन नहीं मिला करके मर रहा है। फिर मेरे ध्यान में आया कि अपना पचास बेड का हॉस्पिटल है, बहुत सारी ऑर्थोपेडिक सर्जरीज जो है वो रुक सकती है। ऐसी कोई ऑर्थोपेडिक सर्जरी नहीं कि जो इमीडिएटली नहीं किए तो पेशेंट ज़िंदा नहीं रहेगा, लेकिन अगर कोरोना के पेशेंट को अपन ज़्यादा हेल्प दे सके तो कुछ ना कुछ एडिशनल पेशेंट बच सकते हैं और उनके लॉन्ग टर्म जो मॉर्बिडिटी है वो कम हो सकती है। तो इसलिए हमने डिसाइड किया कि हमारा पचास बेड का जो हॉस्पिटल था उसमें से अड़तीस बेड्स हमने कन्वर्ट किए कोविड के लिए और बारह बेड का ऑर्थोपेडिक का जैसा है वैसा चालू रखा। तो ओनली इमरजेंसीज फ्रैक्चर्स कि जिसको इमीडिएटली ऑपरेशन की ज़रूरत है उतने हम वो बारह रूम में एडजस्ट कर रहे हैं और बचे हुआ सब हमने कोरोना को शिफ्ट कर दिया है, ताकि जो लोग डिफ़िकल्टी में है, परेशानी में है, उनको ऑक्सीजन बेड हम दे सके। दूसरा इम्पोर्टेंट इसमें यह है कि ऑलरेडी गवर्नमेंट ने हर चीज़ के रेट्स फिक्स कर दिए, रूम के रेट फिक्स कर दिए, पीपीई किट्स के रेट, रेट फिक्स किए, आईसीयू के फिक्स किए, वेंटिलेटर्स के फिक्स किए। तो हम स्ट्रिक्टली गवर्नमेंट के गाइडलाइंस के हिसाब से ही बिलिंग करते ताकि पेशेंट को या रिलेटिव्स को कोई परेशानी ना हो।
डॉक्टर साहब, अपने सावजी covid center में जैसा भी रोकड़ा हनुमान कॉलोनी काफ़ी सेंटर पॉइंट है, इसमें एडवांस सुविधा और वेंटिलेटर कितनी सुविधा है अपने पास?
हमारे पास बेसिकली तीन वेंटिलेटर्स है, एक इन्वेजिव वेंटिलेटर, एक बाईपैप प्लस इन्वेजिव वेंटिलेटर और एक हाई फ्लो नेज़ल ऑक्सीजन, जो कि मेजॉरिटी ऑफ द पेशेंट्स के लिए काफ़ी हो जाते हैं।
डॉक्टर साहब, जैसा और बताया कि आप सामाजिक क्षेत्र में काफ़ी आपका नाम है, आप लोगों से जुड़े हैं। अभी covid center आपने जो 45 बेड्स का चालू किया है, अभी आपको बेड कम पड़ेंगे तो फिर अभी क्या करेंगे आप?
नहीं, अभी तो एट प्रेजेंट बेड कम पड़ने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि गवर्नमेंट बहुत हेवीली इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान दे रही है और अपने कलेक्टर साहब बहुत अच्छे से हर चीज़ मैनेज कर रहे हैं। आज के तारीख में इवन ऑक्सीजनेटेड बेड भी aurangabad में बहुत ज़्यादा है। जो मेन दिक्कत है वो है वेंटिलेटर्स की, वो भी अभी सेंटर से और बहुत सारे सीएसआर फंड में से बहुत सारे वेंटिलेटर्स aurangabad को मिलने वाले हैं। तो हो सकता है और पंद्रह दिन महीने भर में ये सब स्ट्रीमलाइन हो जाएगा। आज की तारीख में ऑक्सीजन का शॉर्टेज है, जिसके लिए गवर्नमेंट ने हर जगह से रेलवे से ऑक्सीजन लाना शुरू किया है आज से। दूसरा रेमडेसिविर का शॉर्टेज था, वो भी लोन बेसिस पे हर हॉस्पिटल को कलेक्टर साहब ने खुद के ऑफिस में से डिस्ट्रीब्यूशन शुरू किया है, ताकि उसमें कुछ ब्लैक मार्केटिंग ना हो, कोई बदमाशी ना हो, और ये सब बहुत स्ट्रीमलाइन हो रहा है। तो एक्सपेक्टेड है कि ये सब प्रॉब्लम्स जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम है वो एक महीने भर में जीरो हो जाएंगे, कुछ भी नहीं बचेगा। अब सवाल सिर्फ इतना ही बचेगा कि ये सब चलाने के लिए स्टाफ कहाँ से लाएंगे। वेंटिलेटर तो आ जाएंगे, लेकिन वेंटिलेटर पे ट्रेंड डॉक्टर्स कहाँ से लाएंगे? अगर ट्रेंड डॉक्टर्स लाएंगे तो उनकी सैलरी गवर्नमेंट के नॉर्म्स के हिसाब से इतनी कम है कि कोई डॉक्टर, अभी घाटी वालों ने तीन चार बार मेरे ख्याल से एडवर्टाइज दे चुके हैं कि उनको थ्री मंथ्स के लिए डॉक्टर्स चाहिए। पेमेंट भी उन्होंने उनके रूटीन के हिसाब से बढ़ा दिया, लेकिन फिर भी इंटरव्यू को कोई आया नहीं। इसका मतलब यही है कि गवर्नमेंट जितना कुछ देना चाहती है वो सफिशिएंट नहीं, और इतने कम पैसों में डॉक्टर कोई काम करने को तैयार नहीं। ये बात अलग है कि थोड़ी सामाजिक बांधिलकी करके करना चाहिए, लेकिन वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है। दूसरी चीज़, नर्सिंग स्टाफ। अभी हमने covid center शुरू किया है, हमको मालूम है हर नर्सिंग स्टाफ ढूंढ के लाना इज़ वेरी डिफ़िकल्ट। हर चीज़ के भाव डबल हो गए, नर्सेज की सैलरी डबल हो गई, आर एम ओज की सैलरी तीन गुना हो गई, ऑक्सीजन मिल नहीं रहा है, इलेक्ट्रिसिटी के चार्जेस बहुत है, बारह तेरह रुपये पर यूनिट इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस लग रहे हैं हॉस्पिटल को।
कॉरपोरेशन के टैक्सेस बहुत सारा है और गवर्नमेंट ने सब पे कैपिंग करके रखा है। अभी एक जो ध्यान बात मेरे ध्यान में आ रही है वो ये है कि गवर्नमेंट ने आईसीयू के चार्जेस रखे सात हज़ार रुपये और आईसीयू विथ वेंटिलेटर के चार्जेस रखे नौ हज़ार रुपये। अभी सात हज़ार में आईसीयू का बेड देना तो पॉसिबल है, लेकिन नौ हज़ार रुपये में वेंटिलेटर के साथ बेड देना तो वेंटिलेटर के चार्जेस आते दो हज़ार रुपये। दो हज़ार रुपये में वेंटिलेटर और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर, स्टाफ और सब मैनेज करना इज़ वेरी डिफ़िकल्ट। इसलिए क्या हो गया कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने जितने वेंटिलेटर्स खरीदना चाहिए और जितना इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाना चाहिए वो कोई बढ़ाने को इच्छुक नहीं है। एटलीस्ट गवर्नमेंट ने रीज़नेबल अगर चार्जेस रखे रहते वेंटिलेटर्स के साथ तो आज जो सिनेरियो है वो उतना ख़राब नहीं रहता था कि प्राइवेट में बहुत सारे चीज़ें अवेलेबल रहती थी। दूसरी एक चीज़ मेरे ध्यान में आई है कि हॉस्पिटल ने हॉस्पिटल डाला, आज हमने ऑक्सीजन का सप्लाई शुरू किया, आज मेरे को ऑक्सीजन सिलेंडर मिले, मैंने चार वेंटिलेटर चालू कर दिए, दूसरे दिन ऑक्सीजन वाले ने ऑक्सीजन नहीं लाया तो उसके लिए जिम्मेदार कौन? तो अभी इंडिया में बहुत जगह हुआ, बॉम्बे के पास भी हुआ और कई जगह हुआ, एमपी में भी परसों हुआ कि दस-दस लोग वेंटिलेटर के ऊपर ऑक्सीजन नहीं मिला करके मर गए। तो अल्टीमेटली मीडिया का कहना ऐसा है कि उसके लिए डॉक्टर जिम्मेदार है। अब हमने अगर ऑर्डर दे दी ऑक्सीजन सिलेंडर की, ऑक्सीजन सिलेंडर वाले ने सिलेंडर नहीं पहुंचाया, उनको दूसरे हॉस्पिटल में शिफ्ट करने के लिए कहाँ पे भी वेंटिलेटर और ऑक्सीजन नहीं है, तो हमने ऐसे पेशेंट का क्या करना। एक्चुअली इसमें गवर्नमेंट ने ऐसा करना चाहिए था, जो सेंटर को परमिशन देते उसी वक्त उ-, उनसे एक अंडरटेकिंग लेना कि तुम ऑक्सीजन सप्लायर का एक अंडरटेकिंग दो कि इमरजेंसी में कितना भी लगो हम तुमको इतना इतना ऑक्सीजन पर डे दे सकेंगे, और जो हॉस्पिटल वो परमिशन सबमिट करेगा उनको ही तुम covid center की परमिशन दो। अभी क्या हो गया, हर एक को covid center की परमिशन मिली, ऑक्सीजन का सप्लाई लिमिटेड है, रेमडेसिविर का सप्लाई लिमिटेड है, और फिर पेशेंट के हाल हो रहे हैं। तो ये थोड़ा सा गवर्नमेंट ने उनके लेवल पे थोड़ा इम्प्रूव करना चाहिए और गवर्नमेंट ने ही तय कर-, तय करना चाहिए कि कितना ऑक्सीजन अवेलेबल है, कौन से हॉस्पिटल को कितना जाना चाहिए, कहाँ पे ज़्यादा वेंटिलेटर्स है, कहाँ कम वेंटिलेटर्स है, किसको कितने की ज़रूरत है। तो ये रेशनिंग करके अगर गवर्नमेंट ने प्रॉपरली कर लिया तो शायद बहुत सारी मॉर्टेलिटीज़ और मॉर्बिडिटीज़ और ये जो पैनिक की सिचुएशन होती कि अभी आज की कंडीशन में बोलता हूँ, बहुत सारे हॉस्पिटल में ऑक्सीजन शाम को खलास हो जाएगा, इतना ही ऑक्सीजन है आज, आज तो बहुत सारे हॉस्पिटल ने पेशेंट को बोला है कि हमारे पास क्या ऑक्सीजन शायद शाम को खलास हो जाएगा, हमारे पास अगर ऑक्सीजन नहीं आया तो हम आपको ज़िंदा नहीं रख सकेंगे, वेंटिलेटर पे है, तो आप आपकी सोई करो। अभी मेरे को 8-10 फ़ोन आए अभी तक कि ऐसी कुछ अरेंजमेंट है क्या। अभी हर पेशेंट को ऐसा होने लगा तो इतने पेशेंट अकोमोडेट कहाँ होंगे, क्योंकि जो शॉर्टेज ऑक्सीजन का एक हॉस्पिटल में वो हर ऑक्सीजन हर सेंटर पे है। तो ये गवर्नमेंट ने सॉर्ट आउट करना अर्जेंटली ज़रूरी है। बाकी कोई चीज़ से आदमी मरेगा नहीं, लेकिन ऑक्सीजन के वजह से ज़रूर मर जाएगा। तो ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है कि उन्होंने प्रॉपर ऑक्सीजन का सप्लाई जब तक नहीं होता तब तक कोविड सेंटर्स को परमिशन ही नहीं देना चाहिए। इवन एग्जिस्टिंग है उनसे भी एक लेटर लेना चाहिए कि अगर आप सप्लाई करने का लेटर देते हैं तो you continue, नहीं तो आप स्टॉप करो कर।
सर ने काफ़ी अच्छी हमें जानकारी दी है। सर हम और एक बताना चाह रहे हैं कि covid center में अपने पास क्वालिफाइड स्टाफ एमडी डॉक्टर्स होना ज़रूरी है, तो अपने पास अभी कितने डॉक्टर्स और जैसा मैडम तो है ही <laughs> लेकिन और कितने डॉक्टर्स अपने पास अटैच हैं?
अभी हमारे पास, अ, चेस्ट फिजिशियन, जिसको छाती के फिजिशियन बोलते हैं, जो कि कोरोना में सबसे इम्पोर्टेंट डॉक्टर है, ऐसे 3 डॉक्टर राउंड द क्लॉक है। उसके साथ साथ एक एनेस्थेटिस्ट 24/7 अवेलेबल है और ऑर्थोपेडिक सर्जन मैं 24/7 अवेलेबल हूँ। उसके साथ मेरे पास एक 5 लोगों के आर एम ओज की टीम है जिन्होंने 15 से 20 साल आई सी यू में काम किया है, सो दे आर ट्रेंड। और जो नर्सिंग स्टाफ है वो सब क्वालिफाइड जी एन एम नर्सिंग स्टाफ है और वो गवर्नमेंट नॉर्म के हिसाब से, नंबर ऑफ बेड्स के हिसाब से ही क्वालिफाइड नर्सिंग स्टाफ है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर परफेक्ट है।
देखा दर्शकों, डॉक्टर सावजी साहब ने कोविड के बारे में डेफिनेशन बताया, सरकार को क्या करना चाहिए और डॉक्टर्स को क्या करना चाहिए, और क्वालिफाइड स्टाफ के ऊपर ही सबसे बड़ा covid center उभारा जाता है। जिसके पास सोई पूरा पूरा सोई सुविधा है उसी को ही परमिशन देना चाहिए, ऐसा डॉक्टर्स का मानना है। धन्यवाद।
Arogya Jagruti.